हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आ चुका हूं dehradun के एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी gardening shop पर। इस शॉप पे हमें gardening के सभी प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, चाहे वो गमला हो, चाहे वो किसी भी प्रकार का gardening टूल हो, चाहे वो फर्टिलाइज़र हो, चाहे वो सीड हो, चाहे वो पेस्टिसाइड हो, चाहे वो स्प्रे बॉटल हो। इसी के साथ साथ अगर आपको प्लांट्स चाहिए तो आपको यहाँ पे कुछ प्लांट्स की वैरायटीज़ भी मिल जाएंगी जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस प्लांट होते हैं। तो आज इस वीडियो में इस शॉप को मैं कवर करने वाला हूँ। देखेंगे कौन कौन से प्लास्टिक के पॉट्स, कौन कौन सी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल सकती है। तो अगर आप dehradun में हो या फिर आपको एक ऐसी शॉप आप ढूंढ रहे हो जहां पे आपको gardening के सभी प्रोडक्ट्स ऑफलाइन मार्केट में मिल पाएँ, तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो इस वीडियो को आप कंटिन्यूसली देखिएगा ताकि आपको सारी नॉलेज मिल पाए। तो आइए एक्सप्लोर करते हैं इस शॉप को।
तो ये देखिए यहाँ पर इनके पास ये प्लांट्स भी हैं, सभी तरह के इंडोर प्लांट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ये देखिए सारे इंडोर प्लांट्स यहाँ पे रखे हुए हैं। इसी के साथ साथ आपको यहाँ पे फ्लावरिंग वाले प्लांट्स भी मिल जाएंगे और ये वेजिटेबल वाले प्लांट्स भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। अभी तो क्योंकि समर का स्टॉक यहाँ पे रखा हुआ था तो समर्स तो ख़त्म हो चुकी हैं, तो अब यहाँ पे बहुत जल्दी विंटर स्टॉक आ जाएगा। अभी यहाँ पे देख सकते हो ये जितने भी रैक हैं यहाँ पर, इन सब रैक में यहाँ पे, अ, विंटर के प्लांट्स आ जाएंगे। यानी कि आपको विंटर प्लांट्स के और समर प्लांट्स की सीडलिंग यहाँ पर मिल जाएंगी। आप ये देख सकते हो जो नेट पॉट में प्लांट्स होते हैं, ये नेट पॉट में आपको यहाँ पे बहुत ही चीप रेट पे प्लांट्स मिल जाएंगे और उनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है। लोगों को बेसल का प्लांट नहीं मिल पाता है, यानी कि तुलसी जी का प्लांट नहीं मिल पाता है, तो आपको तुलसी जी का प्लांट भी यहाँ पे मिल जाएगा। इसी के साथ साथ आप ये देख सकते हो यहाँ पे भी ये सारे इंडोर प्लांट्स रखे हुए हैं। और ये देखिए यहाँ पे बॉन्जाई प्लांट्स भी रखे हुए हैं छोटे छोटे से। और इसी के साथ यहाँ पर ये देखिए बैम्बू प्लांट्स की भी काफ़ी सारी वैरायटी हैं। इसी के साथ साथ अगर आपको अपने घर, गार्डन, ऑफिस को डेकोरेट करना है आर्टिफिशियल लीव्स से, आर्टिफिशियल प्लांट से, तो इस तरह के आर्टिफिशियल प्लांट्स भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ये भी आप यहाँ से ले सकते हो। और ये आप देख सकते हो यहाँ पे सारे जितने भी मेटल के पॉट्स हैं ये सब यहाँ पे रखे हुए हैं। ये देखिए पूरा ऊपर तक यहाँ पे इनका स्टॉक लगा हुआ है। सारे आपको यहाँ पे, अ, मेटल पॉट्स डिस्प्ले में मिल जाएंगे। तो जो भी पॉट आपको अच्छा लगे आप यहाँ से आके ले सकते हो। अगर आपको बड़े पॉट्स का शौक है, आपको बड़े प्लांट्स अपने घर में लगाने हैं, तो आप इस तरीके के पॉट्स भी यहाँ से ले सकते हो। ये देखिए ये सारे बड़े-बड़े, अ, प्लास्टिक के पॉट्स होते हैं और ये काफ़ी हैवी ड्यूटी पॉट्स होते हैं, यानी कि जल्दी ख़राब भी नहीं होते, धूप में सालों साले चल जाते हैं। और डिज़ाइनर पॉट्स आप यहाँ पे देख सकते हो। ये देखिए ये पेबल की शेप का पॉट है, यानी कि पत्थर की शेप में ये पॉट बनाया गया है और देखने में काफ़ी ज़्यादा प्यारा लग रहा है। इसके अंदर आप ये देख सकते हो कि यहाँ पे प्लांट रखा गया है जो कि देखने में और भी ज़्यादा खूबसूरत बना रहा है इस पॉट को। और ये देखिए यहाँ पे आपको छोटी-छोटी gardening के आइटम्स भी मिल जाएंगे, जैसे कि स्प्रे होता है, तो अगर आपको मतलब पूरी स्प्रे बोतल नहीं चाहिए, खाली स्प्रे चाहिए, स्प्रे भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। इसके साथ साथ इंडोर प्लांट्स यहाँ पे और ये रखे हुए हैं, पीस लिली के प्लांट, और ये भी काफ़ी सारे, अ, प्लांट डिस्प्ले करके इन्होंने रखे हुए हैं। तो आप इस तरीके से भी अपने ऑफिस के पे, अ, प्लांट रख सकते हो। जैसे कि ये इस शोरूम का काउंटर है, इस काउंटर के ऊपर इन्होंने प्लांट्स रखे हुए हैं। तो ये देखिए ये सारे इंडोर प्लांट्स हैं और इंडोर बहुत ईजीली आप इनको ग्रो कर सकते हो। इसी के साथ साथ यहाँ पर ये शावर्स रखे हुए हैं। सारे जितने भी gardening शावर्स हैं और एग्रीकल्चर में भी शावर्स यूज़ होते हैं, ये सभी शावर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और इन पे आपको काफ़ी सारी वैरायटीज़, काफ़ी सारे डिज़ाइंस, काफ़ी सारे प्राइसेस के शावर्स मिल जाएंगे। और अगर आपको खाली पाइप के लिए शावर चाहिए, यानी कि खाली आपको आगे पाइप में कनेक्ट करना है शावर, तो भी आप यहाँ से परचेज़ कर सकते हो। इसी के साथ साथ आप यहाँ से सीड्स भी परचेज़ कर सकते हो। ये देखिए यहाँ पे आपको सारे वेजिटेबल्स, सारे फ्लावर्स और सारे फ्रूट्स के सीड्स भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये वाटरमेलन का सीड रखा हुआ है। वाटरमेलन के साथ के साइड में यहाँ पे ये मस्क मेलन का सीड रखा हुआ है। तो सारे आपको यहाँ पे एक्सॉटिक वेजिटेबल के सीड्स भी मिलेंगे और मतलब एफ वन हाइब्रिड क्वालिटी के सीड्स भी मिलेंगे। और अगर आपको लोकल सीड्स चाहिए, मतलब कुछ माली होते हैं जिनको लोकल सीड्स चाहिए होते हैं, ज़्यादा कॉस्टली सीड नहीं चाहिए होती, तो वो भी आपको यहाँ पे मिलेंगे। यानी कि ए टू जेड आपको सीड्स में भी सारी वैरायटी यहाँ पे आ, मिल जाएंगी। और एक ये चलिए आपको मैं इनके शोरूम का ऊपर से व्यू भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये है इस शोरूम का लोगो, ये है Uttaranchal Agro. तो इनका ये न्यू शोरूम है, अभी एक इनका पुराना वाला शोरूम भी था, तो इन्होंने न्यू शोरूम बनाया और ये इसका न्यू लोगो है यहाँ से। और ऊपर तक के फ्लोर पे जाता है, यानी कि ये देखिए, ये तो इसका फर्स्ट फ्लोर है, यानी कि ग्राउंड फ्लोर है शोरूम का, और ये फर्स्ट और सेकंड फ्लोर, दो फ्लोर इस शोरूम में और हैं। तो dehradun का काफ़ी बढ़िया और काफ़ी ट्रस्टेड स्टोर है और काफ़ी बड़ा स्टोर है। यहाँ से काफ़ी सारे लोग सामान परचेज करते हैं, तो आपको यहाँ से कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली क्वालिटी में, क्वालिटी आपको यहाँ से बेस्ट ही मिलेगी। तो प्राइस तो अभी आपको मैं नहीं बता पाऊंगा क्योंकि जो शोरूम के ओनर है वो भी यहाँ पे शोरूम में नहीं है, आज संडे है, तो मेरे को तो ये देखिए आपको यहाँ पे सारे प्लास्टिक के पॉट्स में मिल जाएंगे, डिफरेंट कलर्स के पॉट्स हैं। ये देखिए डिफरेंट कलर्स इसमें आपको मिल जाएंगे, डिफरेंट डिज़ाइन आपको इसमें मिल जाएंगे। ये देखिए एक डिज़ाइन यहाँ पे ये रखा हुआ है, एक ये वाला है, ये वाला है, और ये यहाँ पे नेक्स्ट डिज़ाइन आ गया हमारे पास, ये प्लेन डिज़ाइन है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे सारे पॉट्स की वैरायटी भी सारी मिल जाएगी। इसी के साथ साथ अगर आपको फर्टिलाइजर्स चाहिए, कुछ पेस्टिसाइड चाहिए, इंसेक्टिसाइड चाहिए, फर्टिलाइजर चाहिए, फंजीसाइड पाउडर चाहिए, वो सब भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ये देखिए पूरा इन्होंने यहाँ पे स्टॉक लगा के रखा हुआ है, तो आपको आपके हर gardening और हर एग्रीकल्चर नीड का सामान यहाँ पे बहुत ईजीली मिल जाएगा। इस शॉप का जो Address है वो नीचे मैं डाल रहा हूँ, तो अगर आप dehradun से हो या फिर dehradun के आसपास से हो तो आप इस शॉप पे ज़रूर विजिट कर सकते हो, अगर आपको भी gardening और एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स में इंटरेस्ट है या फिर आपको अच्छे प्रोडक्ट्स चाहिए। तो ये देखिए सारे gardening के टूल्स भी यहाँ पे हैं, और यहाँ पे मतलब थोड़े लो क्वालिटी के टूल्स भी हैं और काफ़ी हाई क्वालिटी के अच्छे इंपोर्टेड टूल्स भी यहाँ पे हैं जो कि बाहर कंट्री से इंपोर्टेड करे गए हैं। तो सभी टूल्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ये देखिए अगर आपको छोटे टूल्स चाहिए या फिर बड़े गार्डन के लिए टूल चाहिए, सभी आपको टूल्स यहाँ पे मिलेंगे। सब कुछ ए टू जेड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। स्प्रेयर्स भी आपको यहाँ पे मिल मिल जाएंगे। स्प्रेयर्स ये देखिए ये रखे हैं gardening स्प्रेयर। और इसके साथ साथ अगर आपको बहुत ज़्यादा मतलब बड़े एग्रीकल्चर लेवल पे कुछ सामान चाहिए वो भी आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। अभी बहुत जल्दी इस शोरूम में काफ़ी सारी न्यू मशीन्स भी आने वाली हैं, एग्रीकल्चर मशीन्स। अभी रिसेंटली ये जो शोरूम है इनका ये नया शोरूम खुला है, तो अब यहाँ पे सामान शिफ्ट ही हो रहा है, तो बहुत जल्दी आपको यहाँ पे न्यू एग्रीकल्चर मशीन्स भी मिलेंगी। और अगर आपको स्प्रेयर जो है वो बड़ा चाहिए तो ये देखिए बड़ा स्प्रेयर भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो चलिए आपको मैं थोड़े से फर्टिलाइजर्स भी दिखा देता हूँ। इस शोरूम पे आपको फर्टिलाइजर्स भी मिलेंगे, ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर भी मिलेंगे और इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स भी मिलेंगे। तो ये देखिए ये है बोन मिल, जिनको कुछ ऑर्गेनिक चीज़ें डालनी होती हैं तो ये बोन मिल है, वो इसका यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ये डीएपी रखी हुई है जो ग्रेनुअल फॉर्म में यानी कि दानों वाली फॉर्म में है, ये भी आप यूज़ कर सकते हो। और ये डीएपी है, सॉरी ये एनपीके है, यानी कि नाइट्रोजन, पोटेशियम और फास्फोरस सभी आपको इस फर्टिलाइजर से मिल जाएगा। और ये है डीएपी, इसकी फुल फॉर्म होती है डाई अमोनियम फॉस्फेट। इसी के साथ साथ आपको यहाँ पे नीम खली भी मिल जाएगी। तो ये देखिए सारे इन्होंने अलग अलग सेक्शंस बनाए हुए हैं और सेक्शंस वाइज सारे फर्टिलाइजर रखे हुए हैं। और यहाँ पर ये रखा हुआ है मैग्नीशियम सल्फेट और ये रखा हुआ है यूरिया। तो आपको सारे यहाँ पे फर्टिलाइजर्स भी मिल जाएंगे। चलिए एक बार आपको शोरूम का ओवरव्यू और दे देता हूँ। ये देखिए ये है पूरा शोरूम। तो दोस्तों आपको ये शोरूम कैसा लगा नीचे कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको भी gardening का शौक है, आप dehradun के आसपास से हो, तो आप इस शोरूम पे एक बार ज़रूर आ सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत जल्दी मिलूंगा इस शोरूम की एक और वीडियो के साथ और बहुत जल्दी आपको मैं बताऊंगा इस शोरूम के फर्स्ट फ्लोर पे क्या है और इस शोरूम के ओनर से भी मिलेंगे हम और जानकारी लेंगे कि और यहाँ पे क्या क्या है। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अब बहुत जल्दी मिलेगा एक और नई वीडियो में। Till then take care, bye bye, नमस्कार। पेड़ पौधे लगाते रहिए, धरती को हरा भरा बनाए रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।